दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हमारा जो चैनल था UP Exam Crazer, वो 8 अक्टूबर को हैक हो चुका है और वो चैनल कब तक वापस आएगा, आएगा भी या नहीं आएगा, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। तो ऐसी स्थिति में जब तक हमारा चैनल वापस नहीं आता है तब तक हम इसी चैनल पर, यानी UP Exam Crazer 2, ये हमारा नया चैनल है और इस पर ही हम उत्तर प्रदेश daily current affairs की वीडियो लेकर आएंगे। और इसके अलावा जो भी हमारे पास videos अवेलेबल थी, जैसे Uttar Pradesh current affair 6 month की, Uttar Pradesh current affair 8 month की और मंथली वाली, तो वो सभी videos हम इस पर अपलोड करा देंगे। तो आप सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। तो दोस्तों, आज है 10 अक्टूबर और 10 अक्टूबर से संबंधित उत्तर प्रदेश एग्ज़ाम्स के लिए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को लखनऊ में आयोजित न्यू अर्बन इंडिया कॉन्क्लेव के उद्घाटन समारोह में कितनी इलेक्ट्रिक बसों को हरी झंडी दिखाई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी 75। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कूड़े से बिजली बनाने वाला पहला प्लांट कहाँ बनेगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी कानपुर में। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट 8 मंथ की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको अगस्त मंथ की PDF डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, PDF डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के कितने रेलवे स्टेशन इको स्मार्ट होंगे? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 7 रेलवे स्टेशन। अगला क्वेश्चन है, जल शक्ति मंत्रालय के अनुसार उमंगोट नदी भारत की सबसे स्वच्छ नदी है, यह नदी किस राज्य में बहती है? तो ये बहती है मेघालय में, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में इथियोपिया के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Abiy Ahmed को। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में किस भारतीय हॉकी खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय हॉकी से संन्यास की घोषणा की? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C S V Sunil ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रशासन शहरों के संग और प्रशासन गांव के संग जुड़वा अभियान शुरू किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए राजस्थान सरकार ने। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने राज्य के 31वें जिले के रूप में निम्नलिखित में से किसका उद्घाटन किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, विजयनगर। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में किसने वेटलैंड्स ऑफ इंडिया पोर्टल नाम से एक वेब पोर्टल लॉन्च किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Bhupendra Yadav ने। तो दोस्तों ये थे कल के वीडियो के क्वेश्चन जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पहली बार नेशनल दिव्यांग टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन कहां पर किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, वाराणसी में। उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में मंगलवार को नेशनल टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग की ओर से प्रदेश में पहली बार दिव्यांगों के प्रोत्साहन के लिए इस टूर्नामेंट का आयोजन हुआ है। वाराणसी के संपूर्णानंद स्पोर्ट्स स्टेडियम में चार दिवसीय टूर्नामेंट का आयोजन किया गया, जिसमें राष्ट्रीय स्तर की छह टीमों ने हिस्सा लिया। इस टूर्नामेंट का आयोजन कब किया गया था तो ध्यान रखना है चार से सात अक्टूबर तक इस दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग की ओर से जो दिव्यांगों को प्रोत्साहन करने के लिए टूर्नामेंट का आयोजन है वो किया गया था। अब दोस्तों इस आयोजन के समापन समारोह के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिव्यांगों के लिए जो है पुरस्कार वितरित किए और इसके अलावा कृत्रिम अंग एवं सहायक उपकरण जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदान किए हैं। तो इसे भी आपको ध्यान रखना है समापन समारोह के दौरान। अगला क्वेश्चन है, कौन सा संस्थान शरीर में जाकर बीमारी का पता लगाने वाला माइक्रो रोबोट बना रहा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, IIT Kanpur. IIT Kanpur के वैज्ञानिक ऐसा रोबोट तैयार करने की शोध कर रहे हैं जो शरीर के अंदर जाकर न सिर्फ बीमारी का पता लगाएगा बल्कि इलाज भी करेगा। ये रोबोट शरीर के अंदर कोशिका, धमनी, दिल, गुर्दा व नसों में जाकर न सिर्फ बीमारी का पता लगाएगा बल्कि सही स्थान पर दवा पहुंचा सकेगा। इससे मरीजों को जल्द लाभ मिलेगा और मरीजों को सर्जरी से भी निजात मिलेगी। कानपुर आईआईटी के मैकेनिकल इंजीनियरिंग विभाग के वरिष्ठ वैज्ञानिक प्रोफेसर विशाख भट्टाचार्य के नेतृत्व में टीम माइक्रो रोबोट बनाने पर काम कर रही है। इस काम को जर्मनी के विशेषज्ञों के साथ मिलकर पूरा किया जा रहा है। और दोस्तों ये जो माइक्रो रोबोट है ये अगले साल तक तैयार कर लिया जाएगा, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो अनोखी तरह का रोबोट है ये कौन सा संस्थान तैयार कर रहा है, तो आईआईटी कानपुर के वैज्ञानिक इस अनोखे रोबोट को तैयार कर रहे हैं जो कि शरीर के अंदर जाकर के बीमारी का पता लगाएगा और इलाज भी करेगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बनारस में आयोजित एक कार्यक्रम में प्रसिद्ध रटौल आम का पेटेंट किया गया। यह आम उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी, बागपत। 20 साल के लंबे इंतजार के बाद जो बागपत का प्रसिद्ध रटौल आम था उसे सरकार ने बनारस में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान पेटेंट कर दिया है। आम की मिठास और खुशबू से दुनिया भर में रटौल गांव की पहचान है और अनवर रटौल ये आम की एक ऐसी प्रजाति है जो दुनिया भर में प्रसिद्ध है। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान भी इस पर अपना दावा करता है। अनवर रटौल के नाम से पाकिस्तान में डाक टिकट भी जारी हो चुका है। पेटेंट उमर फरीदी ऑर्गेनाइजेशन के नाम से पंजीकृत हुआ। अब विख्यात आम भारत सरकार के अधीन होगा और साथ ही रटौल में मैंगो प्रोड्यूसर एसोसिएशन इसका निर्यात करेगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो बागपत का प्रसिद्ध आम है रटौल आम, उसे जो है सरकार ने बनारस में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान पेटेंट कर दिया है। अब दोस्तों ये जो आम है इसे पेटेंट किया गया है, तो पेटेंट किसे कहते हैं? तो पेटेंट एक अधिकार होता है जो किसी व्यक्ति या संस्था को किसी बिल्कुल नई सेवा, तकनीकी, प्रक्रिया, उत्पाद या डिजाइन के लिए प्रदान किया जाता है ताकि कोई उसकी नकल ना कर सके। दूसरे शब्दों में अगर देखें तो पेटेंट एक ऐसा कानूनी अधिकार है जिसके मिलने के बाद यदि कोई व्यक्ति या संस्था किसी उत्पाद को खोजती या बनाती है तो उस उत्पाद को बनाने का एकाधिकार प्राप्त कर लेती है। अब दोस्तों यदि पेटेंट धारक के अलावा कोई व्यक्ति या संस्था इस उत्पाद को बनाती है तो यह गैरकानूनी होगा और पेटेंट धारक ने इसके खिलाफ अगर शिकायत दर्ज की तो वो जो व्यक्ति है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी पेटेंट का उल्लंघन करने की वजह से। लेकिन यदि कोई इस उत्पाद को बनाना चाहता है तो उसे पेटेंट धारक व्यक्ति या संस्था से इसकी अनुमति लेनी होगी और रॉयल्टी देनी होगी, तभी वो इस उत्पाद को बना सकता है। अब दोस्तों ये जो प्रसिद्ध आम है इसका जनक अगर देखा जाए तो रटौल गांव है, लेकिन पाकिस्तान इस पर अपना दावा करता है। क्यों करता है दावा? तो देश बंटवारे के बाद रटौल के अनवारुल हक जो रटौल में रहते थे ये रटौल से पाकिस्तान चले गए और रटौल से आम के कुछ पौधे भी साथ ले गए थे। तो इसी वजह से ये जो पौधे थे ये पाकिस्तान में भी पहुंचे और इसी वजह से जो पाकिस्तान है वो इस आम पर अपना दावा करता है और पाकिस्तान में भी इस आम को अनवर रटौल के नाम से जाना जाता है, क्योंकि जो रटौल के अनवारुल हक थे ये इस आम को पाकिस्तान ले गए थे और पाकिस्तान ने भी इस आम का पेटेंट किया है और विदेशों में इस आम का निर्यात भी करता है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो रटौल आम है ये किस जिले से संबंधित है, तो उत्तर प्रदेश के बागपत से ये संबंधित है, जिसका हाल ही में पेटेंट किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Abdul Razak Gurnah को।
साल 2021 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार उपन्यासकार अब्दुल राजक गुरनाह को दिया गया है। स्वीडिश एकेडमी ने पुरस्कार की घोषणा करते हुए कहा कि अब्दुल राजक गुरनाह ने अपनी लेखनी के जरिए उपनिवेशवाद के प्रभावों, संस्कृतियों को लेकर काफी कुछ लिखा है। उन्होंने शरणार्थियों के भाग्य का निर्धारण करने के लिए अपनी अडिग और करुणामय लेखनी के माध्यम से दुनिया के दिलों में प्रेम पैदा किया। साल 2020 का साहित्य का जो नोबेल पुरस्कार है वो अमेरिकी कवित्री लुइस ग्लूक को दिया गया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि साल 2021 का जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार है वो किसे दिया गया है। तो उपन्यासकार अब्दुल राजक गुरनाह को साल 2021 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। और 2020 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था साहित्य के क्षेत्र में? तो ध्यान रखना है अमेरिकी कवित्री थी लुइस ग्लूक, इन्हें 2020 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, जिम कार्बेट पार्क का नाम बदलकर निम्न में से क्या कर दिया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो option number B, Ramganga national park. Uttarakhand के कार्बेट टाइगर रिजर्व का नाम जल्द ही बदल दिया जाएगा। इस नेशनल पार्क का नया नाम रामगंगा नेशनल पार्क हो जाएगा। दरअसल 3 अक्टूबर के दिन केंद्रीय वन और पर्यावरण मंत्री अश्विनी चौबे ने जिम कार्बेट नेशनल पार्क का दौरा किया था। इस दौरान अश्विनी चौबे ने नेशनल पार्क का नाम बदलकर रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान करने का ऐलान किया। साल 1936 में इस पार्क की स्थापना हुई थी और उस समय इसका नाम क्या था? तो हेली नेशनल पार्क। 1936 में जब स्थापना इसकी की गई थी तब इसका नाम रखा गया था और उसके बाद जो है इसका नाम बदल करके जिम कार्बेट नेशनल पार्क किया गया और अब जो है फिर से इसका नाम बदला जाएगा और इसका नाम रखा जाएगा रामगंगा नेशनल पार्क। और दोस्तों इसका जो नाम हेली नेशनल पार्क रखा गया था 1936 में, वो किसके नाम पर रखा गया था? तो संयुक्त प्रांत के गवर्नर मैल्कम हेली के नाम पर इसका नाम हेली नेशनल पार्क रखा गया था। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो उत्तराखंड का जिम कार्बेट नेशनल पार्क था उसका नाम अब बदला जाएगा और उसका नाम रखा जाएगा रामगंगा नेशनल पार्क। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने भारत का पहला e fish market app fish वाले लॉन्च किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, असम सरकार ने। असम ने मछली पालकों के लिए फिश वाले ऐप लॉन्च किया है। इसे भारत का पहला ई फिश मार्केट ऐप कहा जा रहा है। इस ऐप के माध्यम से खरीदारों और विक्रेताओं दोनों को मछली, जलीय कृषि उपकरण और दवा, मछली फीड और मछली बीज ऑनलाइन एक ही प्लेटफॉर्म पर बेचने पर मदद मिलेगी।
इस ऐप को राज्य के मत्स्य विभाग के सहयोग से Aqua Blue Global Aquaculture Solutions Private Limited द्वारा विकसित किया गया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि असम सरकार ने मछली पालकों के लिए एक ऐप लॉन्च किया है। उस ऐप का नाम क्या है? तो फिश वाले उस ऐप का नाम है। इसे भारत का पहला ई फिश मार्केट ऐप कहा जा रहा है। तो इस वजह से ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि फिश वाले जो ऐप है ये किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है, तो इसे असम ने लॉन्च किया है। अब यहाँ पर असम की बात है तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल है दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर हैं हिमंत बिस्वा शर्मा और असम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। और असम में लोकसभा सीटों की संख्या है चौदह और राज्यसभा सीटों की संख्या है सात, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने 6 अक्टूबर 2021 को दुनिया की पहली किस वैक्सीन के बच्चों पर व्यापक इस्तेमाल की सिफारिश की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, मलेरिया। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने दुनिया की पहली मलेरिया वैक्सीन के बच्चों पर व्यापक इस्तेमाल की सिफारिश की है। डब्ल्यू एच ओ ने इसे विज्ञान, बच्चों के स्वास्थ्य और मलेरिया नियंत्रण के लिए बड़ी उपलब्धि करार दिया है। यह वैक्सीन मच्छर जनित बीमारी के खिलाफ विश्व का पहला टीका है। मलेरिया से एक वर्ष में दुनिया भर में चार लाख से अधिक लोगों की मौत होती है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि डब्ल्यू एच ओ ने दुनिया की पहली मलेरिया वैक्सीन के बच्चों पर व्यापक इस्तेमाल की सिफारिश की है। और दोस्तों ये डब्ल्यू एच ओ है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो world health organisation W H O का फुल फॉर्म होता है। और डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? तो ध्यान रखना है सात अप्रैल 1948 में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ध्यान रखना है जिनेवा स्विट्जरलैंड में डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन है, आईपीएल के एक सत्र में सबसे ज्यादा उनतीस विकेट लेने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Harshal Patel. और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं ये है क्रिकेटर हर्षल पटेल, जो कि आईपीएल में एक सत्र में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। 6 अक्टूबर को अबू धाबी के शेख जायद स्टेडियम में खेले गए मैच में हर्षल पटेल ने शानदार गेंदबाजी करते हुए सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ तीन विकेट लिए। इस दौरान उन्होंने अपने नाम एक उपलब्धि हासिल की। हर्षल पटेल आईपीएल के किसी भी एक सीजन में सबसे ज्यादा विकेट हासिल करने वाले भारतीय गेंदबाज बन गए हैं। इसके साथ ही उन्होंने जसप्रीत बुमराह को पीछे छोड़ दिया है। हर्षल पटेल अब तक उनतीस विकेट ले चुके हैं। बीते साल बुमराह ने मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलते हुए 27 विकेट हासिल किए थे, जबकि 2017 में भुवनेश्वर कुमार ने 26 विकेट लेने का करिश्मा किया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो क्रिकेटर हैं हर्षल पटेल, ये आईपीएल के किसी भी एक सीजन में सबसे ज्यादा विकेट हासिल करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। और इन्होंने कितने विकेट लिए हैं तो आपको ध्यान रखना है उनतीस विकेट हर्षल पटेल ने लिए हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली देश की पहली महिला पहलवान निम्न में से कौन बन गई हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Anshu Malik. और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं महिला पहलवान अंशु मलिक। अंशु मलिक 7 अक्टूबर 2021 को विश्व चैंपियनशिप का फाइनल मुकाबला हार गई और उन्हें रजत पदक से संतोष करना पड़ा। इस हार के बाद भी सत्तावन किलोग्राम में 19 वर्ष की अंशु मलिक इतिहास बनाने में सफल रही। वे इस चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं। इससे पहले भारत की चार महिला पहलवानों ने विश्व चैंपियनशिप में पदक जीता है, लेकिन सभी को कांस्य पदक मिला है। गीता फोगाट ने साल 2012 में, बबीता फोगाट ने साल 2012 में, पूजा ढांडा ने साल 2018 में और विनेश फोगाट ने साल 2019 में कांस्य पदक जीता था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई हैं? तो अंशु मलिक ये पहली महिला पहलवान बन गई हैं जिन्होंने विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना दिवस इंडियन एयरफोर्स डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 8 अक्टूबर को। भारत हर साल 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाता है। यह दिवस आधिकारिक रूप से एवं सार्वजनिक रूप से राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए किसी भी संगठन में भारतीय वायुसेना के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। भारतीय वायुसेना दिवस आयोजित समारोह में सबसे महत्वपूर्ण पुराने विमानों का शानदार प्रदर्शन शामिल होता है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि हर साल 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है और इससे किस उद्देश्य के साथ मनाया जाता है, तो किसी भी संगठन में भारतीय वायुसेना के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना इस दिवस को मनाने का उद्देश्य है। और दोस्तों वर्तमान में भारतीय वायुसेना के प्रमुख कौन हैं, तो आपको ध्यान रखना है air chief marshal V R Chaudhari भारतीय वायुसेना के प्रमुख हैं। तो दोस्तों ये थे 10 अक्टूबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है पिछले वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, वर्ष 2021 में किसे फिजियोलॉजी या मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार दिया गया? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर सी था, ए और बी दोनों, यानी अर्डेम पटपोटियन और डेविड जूलियस को वर्ष 2021 का फिजियोलॉजी या मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के सफेद प्याज को भौगोलिक संकेत यानी जीआई का टैग मिला है? ऑप्शन नंबर ए है तमिलनाडु, बी है महाराष्ट्र, सी है केरल और डी है मध्य प्रदेश। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।
तो दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, यूट्यूब पर अगर आपको कोई भी चैनल मिलता है UP Exam Crazer के नाम से, तो आप लोगों को बिल्कुल भी भ्रमित नहीं होना है। हमारे सिर्फ दो ही चैनल है, एक UP Exam Crazer जो कि हैक हो चुका है और दूसरा ये है UP Exam Crazer 2। यही हमारे दो चैनल हैं, इसके अलावा कोई भी चैनल नहीं है, तो आपको भ्रमित बिल्कुल भी नहीं होना है। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.